हेलो फूडीज़, कैसे हैं आप सब? आज हम बनाएँगे बिना फ्राई किए दही भल्ले और वो भी सिर्फ थोड़े से टाइम में हम बना लेंगे और यहाँ पे दाल भिगोने का भी कोई झंझट नहीं रहेगा और बिना तेल के, जैसे बहुत ही कम ऑयल में, एक चम्मच ऑयल में हम सारे दही भल्ले बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले एक कप सूजी लेते हैं। एक कप सूजी ली है मैंने, फ़ाइन वाली, पैकेट वाली, मोटी सूजी है मेरे पास। यहाँ पे एक कप हमने दही डालना है इसके अंदर। दही मेरा फ्रेश है, बिल्कुल घर का है। और एक कप इसके अंदर डाल देते हैं। यहाँ पे हमने थोड़ा सा अदरक और थोड़ी सी हरी मिर्च डालनी है इसके अंदर और इन सभी चीज़ों को मिक्स करना है। तो यहाँ पे थोड़ा थिक लग रहा है मुझे। अगर तो आपका दही पतला है तो आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, तीन से चार चम्मच पानी के मैंने इसके अंदर यूज़ किए हैं। अब हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे कि दही में जो लम्स वगैरह हैं वो सारे मैशअप हो जाएँ, अच्छी तरह मिक्स हो जाएँ, तब तक हमने इसे मिक्स करना है। अब देखिए बैटर हमारा अच्छी तरह बन गया है। अब हमने इसे ढक कर रख देना है 10 से 15 मिनट के लिए, तो जिससे ये सूजी फूल जाएगी हमारी। यहाँ पे बैटर को रखे हुए 10 से 15 मिनट हो गए हैं। अब हम ढक्कन को उतार कर देख लेते हैं और चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर पानी की ज़रूरत है कि नहीं है। तो लीजिए, ये थोड़ा काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हमने इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालना है, क्योंकि अगर ज़्यादा गाढ़े घोल के बनाएंगे हम दही भल्ले तो वो थोड़े से सख्त हो जाएंगे। यहाँ पे मैं नमक डाल देती हूँ आधा चम्मच इसके अंदर, और आधा चम्मच इसके अंदर मैंने बेकिंग पाउडर डाला है। खाने वाला सोडा है वो डाल सकते हैं। यहाँ पे इसके अंदर थोड़ा सा मैं एक चम्मच के करीब धनिया डाल देती हूँ। धनिया से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। अब इन सभी मिश्रण को हमने थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स कर लेना है। दो चम्मच के करीब पानी मैंने अब और डाला है। अब हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसमें बिल्कुल पानी और नहीं डालेंगे। नमक और बेकिंग पाउडर को आपने अच्छी तरह मिला लेना है इसके अंदर। अगर बेकिंग पाउडर नहीं है तो खाने वाला सोडा आप इसी तरह डाल सकते हैं। लीजिए, इस कंसिस्टेंसी में हमें ये वाला घोल बनाना था। ये बैटर हमारा ऐसा होना चाहिए, इससे पतला नहीं करना, इससे गाढ़ा नहीं रखना। तो चलिए अब हम इससे बनाएंगे भल्ले, और वो भी बिना ऑयल के, जैसे बिना फ्राई किए हम बनाएंगे। अपम पैन में बना लेते हैं इसे। अगर आपके पास अपम पैन नहीं है तो आप इसे इडली स्टैंड में भी बना सकते हैं। तो लीजिए, यहाँ पे हमारा घोल बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। भल्ले बनाने के लिए मैंने अपम पैन लिया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा ऑयल ब्रश से लगा देते हैं। ऑयल इसमें बहुत ज़्यादा छोड़ना नहीं है आपने, बस ब्रश से आपने इसको ऑयलिंग थोड़ी सी ग्रीस कर लेना है, जिससे हमारे अप्पे इसके अंदर चिपके ना। अब वैसे मेरा ये वाला नॉन स्टिक है तो इसके अंदर बिल्कुल चिपकेंगे नहीं। तो यहाँ पे हमने इसे ग्रीस कर लिया है और अब इसके अंदर अब हम डालेंगे जो हमने बैटर बनाया था। एक एक चम्मच बैटर हमारा इसके अंदर जाएगा और सभी होल्स को हम इसी तरह भर लेते हैं।
देखिए, सभी कैविटी में मैंने इस तरह ये डाल देना है और ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ना डालें और बहुत कम ना डालें, बस जितना इसका सरफेस है उतना डाल दीजिए और उसके बाद ये अपने आप फूल कर बाहर की तरफ आ जाते हैं। अब लीजिए, डालने के बाद हम इसे ढककर दो से तीन मिनट पका लेंगे। तीन मिनट तक हमने इसे पकाना है और इसे एक बार मैं दिखा रही हूँ आपको, ये फूलने शुरू हो गए हैं। और जब इसके, इसको थोड़ा सा टाइम हो जाए एक डेढ़ मिनट के बीच में, तो आप थोड़ा थोड़ा ऑयल इसके साइडों में, किनारों में हल्का हल्का सा लगा दें। देखिए, मैंने एक ही ब्रश लिया है ऑयल का और सभी में मैं इसको हल्का हल्का दो दो बूंद इसके अंदर लगा दूँगी। और ऊपर से ऑयल हल्का सा लगाने के बाद इसे ढककर हम डेढ़ से डेढ़ मिनट के करीब और पका लेते हैं। डेढ़ मिनट पहले पक चुके हैं। अब देखिए, इसे पकते हुए हो गए हैं तीन मिनट। अब हम इसे पलटी करेंगे। आप देख रहे हैं कितना अच्छा कलर, बहुत ही शानदार कलर इसका आया है। लाइट गोल्डन कलर है और ये बहुत क्रिस्पी हो गए हैं नीचे से। और अब दूसरी साइड से भी हमने इन्हें पकाना है बहुत अच्छी तरह। तीन से चार मिनट अब दूसरी साइड पकाने के लिए लग जाएँगे और इसे ढक कर फिर दोबारा से हम रख देते हैं। अब लीजिए, सारे अप्पे हमारे बन चुके हैं। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं और ये सूजी के जो भल्ले बनाए हैं हमने, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं। आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। खाने में ये बहुत मज़ेदार होते हैं। जैसे तेल वाले भल्ले हम खाकर थोड़ा से खा के हमें हमें हैवी हैवी फील होता है, लेकिन ये वाले आप खाओगे हेल्दी भी हैं और टेस्टी भी हैं। और फिर दोबारा वाला लॉट, सेकंड लॉट भी हम इसी तरह लगा देते हैं।
और इन्हें भी सेम उसी तरीके से गोल्डन करके हम निकाल लेंगे प्लेट में। अब भल्ले हमारे बन चुके हैं। यह यहाँ पे एक बाउल में मैंने दो गिलास पानी लिया है और आधा चम्मच नमक का डाला है। अब इस नमक को इसके अंदर घोल लेते हैं। नमक डालना ज़रूरी है क्योंकि अंदर भल्लों के पानी चला जाएगा तो वो थोड़े फीके हो जाते हैं। यहाँ पे मैं इनकी देखिए सॉफ्टनेस दिखा सकती हूँ आपको, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। अब ये भल्ले हमारे ठंडे हो चुके हैं। अब हमने इसे पानी में डालना है। बहुत गर्म को आपने पानी में नहीं डालना, मीडियम से हों जब, तब हम इन्हें पानी में इस तरह छोड़ दें। ये देखिए पानी में जाते ही ये फूलना शुरू हो जाएंगे। दस मिनट तक आपने इसे पानी में छोड़ देना है, ढक के छोड़ दें और बीच में एक बार पलटी भी ज़रूर कर दें। तो दस मिनट तक पानी में छोड़कर इसे इसी तरह रख देते हैं। उसके बाद इन्हें निचोड़ कर निकालेंगे। अब भल्ले हमारे रेडी हो गए हैं। अब हमने यहाँ पे दही लिया है, घर वाला दही है मेरा जमा हुआ। अब इसे फेंट लेती हूँ मैं अच्छी तरह, इसमें बिल्कुल लम्प्स नहीं रहेंगे। यहाँ पे एक बाउल में ये वाला दही हम डाल लेते हैं। दही में देखिए बिल्कुल भी लम्प्स नहीं है, बिल्कुल स्मूथ हो गया है। और एक कटोरी में हम इसका, इसको मसाला दही रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे दही में हमने नमक डाल दिया है थोड़ा सा, आधा चम्मच से भी कम हमने नमक डाला है। यहाँ पे जीरा पाउडर डाल देते हैं, भुना हुआ जीरा इसके अंदर डाला है। और यहाँ पे मैं काली मिर्च डाल रही हूँ थोड़ी सी। काली मिर्च अच्छी होती है डाइजेशन के लिए, बढ़िया रहती है ये, आप थोड़ी सी ज़रूर डाल लें। यहाँ पे लाल मिर्ची डाल रही हूँ मैं थोड़ी सी इसके अंदर। अब इस सभी सामान को हमने अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। दही बहुत ही ज़्यादा क्रीमी है और इसमें खटास नहीं है ज़्यादा दही में। अब हमने दही में थोड़ी सी एक चम्मच के करीब चीनी डाल देनी है। अगर शुगर पाउडर है हमारे पास तो वो डाल दीजिए। यहाँ पे मैंने एक एक चम्मच नॉर्मल चीनी जो घर में होती है वही वाली डाली है और इसे अच्छी तरह घोल लेते हैं। अब लीजिए भल्लों को रखे हुए हो गए हैं दस से बारह मिनट। अब हम ये काफ़ी फूल चुके हैं। अब हम इन्हें निचोड़ लेंगे। इनमें हमने पानी में से निकालना है और एक प्लेट में रख लेना है। अब इसमें जो भी हमने एक चम्मच के करीब ऑयल भी लगाया था वो भी निकल जाएगा। ये बिल्कुल ऑयल फ्री हो जाएंगे पानी में जाते ही। और इसकी सॉफ्टनेस मैं आपको दिखा देती हूँ। आप देखिए ये अंदर से बिल्कुल जालीदार और सॉफ्ट दही भल्ले बनकर रेडी हुए हैं। आप इन्हें इसी तरह सभी को निचोड़ लें। अब लीजिए दही भल्लों की हम प्लेटिंग करते हैं। एक प्लेट लेते हैं, कोई भी सर्विंग डिश ले लीजिए, उसके अंदर हम इन्हें रखेंगे। आप इसे डबल लेयर में रख लीजिए क्योंकि ये थोड़े पतले होते हैं नॉर्मल दही भल्लों से, तो आप इसे डबल लेयर में रख लें। और फिर इसके ऊपर से हम दही वगैरह जो भी हमारे मसाले हैं वो डालेंगे।
अब लीजिए भले हमने रख दिए हैं, अब इसके ऊपर से हम दही डालते हैं। दही हमारा काफ़ी मीठा है, बहुत ही टेस्टी है, मैंने इसे चख कर देखा है, बहुत यम्मी बना है। और इसकी वजह, ज़्यादा खट्टा दही कभी भी दही भल्लों में यूज़ नहीं करना चाहिए, नहीं तो उसको खाने का मन नहीं करता है। ऊपर से हम दही डाल देते हैं पहले। और अब हमने इसके ऊपर ग्रीन चटनी, इमली की चटनी और जो हमारे मसाले हैं वो यूज़ करने। अब लीजिए इसके ऊपर हम ग्रीन चटनी डालते हैं। ये मैंने धनिया, हरी मिर्च, अदरक और थोड़ा सा चाट मसाला डालकर हमने ये चटनी बनाई है। बहुत ही टेस्टी ये वाली चटनी बनती है, आप इसे ट्राई ज़रूर करें। इसका वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, इसमें थोड़ा सा आप प्याज भी डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर से डालेंगे हम इमली की चटनी। इमली की चटनी ये मैंने बनाई है घर में और इसका वीडियो भी चैनल पे है, मैं इसका लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। और इस चटनी को बनाए हुए मुझे तीन से चार महीने हो गए हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है ये, आप इस तरीके से बनाएं। अब इसके ऊपर से थोड़ा सा दही और डाल देते हैं। इसी तरह हमने इसकी अच्छी सी प्लेटिंग करनी है। अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा प्याज डालेंगे कटा हुआ। यहाँ पे प्याज का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। आप यहाँ पे इसके अंदर अनार वगैरह के बीज भी डाल सकते हैं, अनार बहुत अच्छा लगता है इसके ऊपर से डाला हुआ। तो प्याज डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं ये हमारी चाट बनकर रेडी हो गई है। दही भल्ले ऐसे बने हैं, आप एक बार बनाओगे तो आप दही, दाल वाले दही भल्ले बनाना भूल जाओगे। इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब, बहुत ही मस्त होता है। इसके ऊपर से आप थोड़ा सा स्प्रेड कर सकते हैं मसाला, जैसे कि गरम मसाला हो गया, भुना हुआ जीरा हो गया, आप इसे ऊपर से डेकोरेट कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको काट के दिखाती हूँ भल्ले। आप देखिए मैंने चम्मच से एक बाइट किया है, यहाँ पे बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी दही भल्ले बनकर रेडी हुए हैं। मैं इसके ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और लाल मिर्ची पाउडर स्प्रेड कर देती हूँ, जिसकी वजह से इसका लुक है बहुत अच्छा हो जाएगा और थोड़ा सा ये स्पाइसी हो जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए good bye, take care, love you.